हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAJ BIOSCOPE की ओर से मैं आप सबका स्वागत करता हूं। जैसे कि आपको पता है कि सीबीएसई बोर्ड ने पहली बार कोरोना महामारी के चलते फर्स्ट टर्म में बोर्ड एग्जामिनेशन कंडक्ट कर रहा है और वो एग्जामिनेशन तुम लोगों का नवंबर में होगा। तो उस बोर्ड एग्जामिनेशन में इंग्लिश का जो भी मतलब इम्पोर्टेंट ग्रामर सेक्शन है वही मैं यहाँ पर डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो इस चैनल में बने रहिए और होगा तो इसको एक सब्सक्राइब भी कर दीजिए और लाइक तो ज़रूर कीजिएगा। तो स्टूडेंट चलिए हम देखते हैं कि किस तरह का ग्रामर आने वाला है और कैसे ग्रामर यहाँ पर आएगा। हमेशा एक ग्रामर आता है, complete the paragraph and choose the correct option. तो इस तरह का अगर कोई तुम लोगों का पैराग्राफ आता है तो पहले तुमको उस पैराग्राफ को ठीक से पढ़ने का है। पढ़ने से क्या है, तुम मतलब आधा समझ में आ जाता है, फिर उसके बाद ही ऑप्शन को देखना है। तो आइए हम चलते हैं, ये क्या पैराग्राफ है और उसमें कौन सा ट्रिक का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि तुम ठीक तरह से आंसर को लिख पाओगे। समझ गए? तो In the past few decades, television has become the dash powerful means of entertainment. तो स्टूडेंट यहाँ पर डिग्री ऑफ कंपैरिजन का इस्तेमाल किया गया है और इसी हिसाब से वो होगा मोस्ट, मतलब सबसे बड़ा इंस्ट्रूमेंट है जो कि एंटरटेनमेंट के लिए ज़रूरत है और यूज़ किया जाता है, तो इसमें होगा मोस्ट। समझ गए? तो With the introduction of many satellite channels, its reach dash manifold. इसमें मतलब ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में है तो इज इंक्रीजिंग मैनी फोल्ड, तो इसमें होगा इज इंक्रीजिंग। समझ गए तो student? I am sure you all dash agree with me that TV has become an indispensable gadget in our home. इसमें मतलब कुड होगा। I am sure you all could. Could मतलब एक पॉसिबिलिटी में यूज होता है और मतलब यस और नो दो स्थिति में एक पॉजिटिव सेंस में कुड यूज होता है, तो इसमें कुड होगा। अंडरस्टैंड?
एक नरेशन चेंज मतलब डायरेक्ट इनडायरेक्ट। इसमें एक डायलॉग है, हाँ, दोनों के बीच कोई डायलॉग है और उसको तुम उसको कंप्लीट करना है। तो उसको कैसे करोगे, ये पहले था, अभी सीबीएसई ने इसको दोबारा से इंट्रोड्यूस किया है, तो उसको थोड़ा ठीक से पढ़ा लिया कीजिए और उसके बाद ही उसका आंसर करेंगे। तो देखते हैं इसमें क्या डायलॉग है। ये मनु और अरुण के बीच में डायलॉग है। तो Manu, I am really thrilled about our trip to South India. I have heard it. इसमें ऑप्शन ए, ए में क्या होगा? ए में होगा it has some wonderful beaches. इसमें देखिए स्टूडेंट, सम और मैनी के बीच में थोड़ा कंफ्यूजन है, लेकिन सम ज़्यादा अप्रोप्रिएट है क्योंकि सम जो है वो एक पॉजिटिव सेंस में यूज होता है, तो इसमें सम होगा और मैनी नहीं होगा। तो थोड़ा सा मतलब सेंटेंस का स्ट्रक्चर थोड़ा देख लिया कीजिए, उसमें से मतलब तुम, तुम पूरा के पूरा तुम समझ जाओगे। समझ गए? तो देखिए, yes I am feeling excited to visit such places about which we have just heard. इसमें प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस में ये यूज हुआ है, मतलब उनका फीलिंग अभी है, तो उसमें होगा I am feeling excited. Understand. फिर मनु बोल रहा है कि I don't know what I will do when I will find myself standing before the vast sea. उसमें होगा व्हाट आई विल डू, मतलब ये क्वेश्चन नहीं है, सो मतलब व्हाट विल आई नहीं होगा, व्हाट आई विल डू एक सेंटेंस के एक स्टेटमेंट की तरफ से है, तो उसमें एक स्टेटमेंट जैसा यूज होगा, तो व्हाट आई विल डू। इसमें थोड़ा सा केयरफुल रहना स्टूडेंट, क्योंकि नरेशन चेंज में कभी ऐसे क्वेश्चन मार्क नहीं होता है और इंट्रोगेशन नहीं होता है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस नहीं होता है, तो प्लीज़ उसमें थोड़ा सा केयरफुल रहना। अंडरस्टैंड। स्टूडेंट, हम और एक करेंगे फिल इन द ब्लैंक्स वाला क्वेश्चन। तो हम देखते हैं कि उसमें क्या है और किस तरफ से उसको मतलब आप कर सकते हैं। तो हम देखते हैं, you dash get the car repaired, there is something wrong with the brakes. Option है माइट, हैज टू, नीड, have to. तो आंसर होगा हैव टू, मतलब ये एक ओब्लिगेशन जैसा है, तुमको करना पड़ेगा क्योंकि उसका ब्रेक खराब हो गया है, तो उसमें ये होगा, ठीक है। Now next, nobody dash going to watch his performance. इसमें इज़ होगा। नोबडी मतलब कोई नहीं, मतलब कोई भी नहीं, मतलब सिंगुलर यूज है तो इसमें इज होगा, समझ गए। तो come to C, there isn't dash milk in the glass, इसमें होगा आपका मच होगा, क्योंकि ये अनकाउंट, अनकाउंटेबल नाउन है, सो इसीलिए इसमें मच होगा, अंडरस्टैंड। नाउ ये देखिए, she met dash European, he had come to see dash Taj. इसमें होगा आपका she met a European, he had come to see the Taj. इसमें जो मतलब आर्टिकल है इसमें मतलब भावेल साउंड नहीं है, अगर वो भावेल लेटर है यूरोपियन लेकिन भावेल साउंड नहीं है, ये कॉन्सोनेंट साउंड है, तो साउंडिंग लेटर में से ये होता है ए यूरोपियन होता है, अंडरस्टैंड। और द ताज मतलब एक पर्टिकुलर ताज को देखने के लिए वो आया है, तो उसमें the, the ताज होगा, understand. You dash be considerate towards your neighbours, इसमें ऑट टू होगा, मतलब you should considerate, मतलब तुम अपना पड़ोसी के साथ अच्छा बिहेवियर करना चाहिए और उनके साथ अच्छा से पेश आना चाहिए, तो उसमें ऑट टू होगा, अंडरस्टैंड। तो स्टूडेंट्स ये वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा खींच रहा है।